आज के 26 मई के शिरोदान आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि स्व के चक्र को जान, ज्ञानी तू आत्मा बनने वाले प्रभु प्रिय भव। स्व के चक्र को जान, ज्ञानी तू आत्मा बनने वाले प्रभु प्रिय भव। आत्मा का इस सृष्टि चक्र में क्या क्या पाठ है उसको जानना अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी बनना। मैंने क्या क्या पार्ट बजाए हैं, प्योरेस्ट पार्ट से लेकर के इम्प्योरेस्ट पार्ट तक, और बीच का जो पार्ट था हमारा, ना बहुत इम्प्योर ना बहुत प्योर। पूरे चक्र के ज्ञान को बुद्धि में यथार्थ रीति धारण करना ही स्वदर्शन चक्र चलाना है। स्व के चक्र को जानना, स्व के चक्र मतलब कि मैंने इस चक्र में चौरासी के चक्र कहते हैं उसको, चौरासी के चक्र में मैंने क्या क्या पार्ट बजा है। स्व के चक्र को जानना अर्थात ज्ञानी तू आत्मा बनना। समझना अपने आप को कि मैं किस लायक हूँ, मैं कितना ऊंचा पार्ट बजाया है, कितना नीचा पार्ट बजा है मैंने, कब मैंने हीरो बनकर पार्ट बजाया, कब मैंने विलन बनकर पार्ट बजाया है, सब कुछ जानना बहुत ज़रूरी है ताकि हम पहचानें कि हमारे अंदर क्षमता क्या है, कितना अच्छा बनने की क्षमता है। ऐसे ज्ञानी तू आत्मा ही प्रभु प्रिय हैं, उनके आगे माया ठहर नहीं सकती, बिकॉज उनको पता है कि मैंने वर्स्ट टू वर्स्ट पार्ट भी क्या बताया बजाया है, मैंने क्रोध का, अभिमान का, लोभ का, काम वासना का क्या क्या पार्ट बजाया मैंने, और मुझे उससे बचना कैसे, बिकॉज हम बहुत बारी उसमें फंसे हैं। ये स्वदर्शन चक्र ही भविष्य में चक्रवर्ती राजा बना देता है, क्योंकि हम समझ पाते हैं अपने आप को, अपनी कमी कमजोरी को भी समझ पाते हैं और अपने अंदर जो क्षमताएं हैं, शक्तियां हैं, उनको भी समझ पाते हैं। जो कि बाहर आत्माओं को जिनको ये ज्ञान नहीं है चक्र का, उनको पता नहीं चलता कि वो हैं कौन, वो अपने आप को ढूंढते रहते हैं, मैं हूँ कौन, मैं क्या करने आई उस जीवन में। तो अगर हम अपने पास को समझ लें कि हमने पूर्व जन्म में कहाँ कहाँ जन्म लिए थे, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग में, और अभी संगम युग चल रहा है, तो हम समझ पाते हैं कि हमारी एक्चुअली क्षमता क्या है। तो परमात्मा जैसे हमें कहते हैं कि आप बच्चे देवी देवता बनने लायक आत्मा हो, इसका मतलब हम देवी देवता थे पहले, हमारे अंदर वो क्षमता है कि हम काम, क्रोध, लोभ, अहंकार के ऊपर जीत पा सकते हैं। तो ये समझ हमें मिलती है स्वदर्शन चक्र से, और परमात्मा के हम प्रिय बन जाते हैं क्योंकि हम अपने आप को परिवर्तन करना शुरू करते हैं। omshanti.